नमस्कार, hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। हिमाचल प्रदेश में हुए सेट परीक्षा 2019 को हम discuss कर रहे हैं और इसमें हमने अपने 50 प्रश्न पहले वाले लेक्चर में discuss कर लिए थे। अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर HP SET के नाम से जो हमारी वीडियो बनी है उसको देख सकते हैं, जहां पर हमने 50 प्रश्न discuss कर लिए थे। आज हम इक्यावन से लेकर के 100 तक प्रश्नों को discuss करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। देखिए, प्रश्न संख्या इक्यावन है, शब्दकोशानुसार सही क्रम वाले विकल्प हैं। मतलब शब्दकोश में किस तरीके से शब्दों को रखा जाता है, पहले कौन से शब्द आते हैं उसके बाद कौन से शब्द आते हैं, इस प्रश्न को इस तरीके से पूछा गया है। तो देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर ए और सी सही होंगे, जो बी ऑप्शन है वो सही रहेगा। देखिए, मुलम्मा, मृगतृष्णा, मौजूद और म्लानता। ठीक है, तो इसमें देखिए म में छोटे ऊ की मात्रा लगा लगी है और इसीलिए, और दूसरे शब्द में म में री की मात्रा लगी हुई है, ठीक है ना, और उसके बाद औ की मात्रा है, उसके बाद आधा म है, तो इसलिए जो पहले वाली जो विकल्प ए है वो क्या है, सही है। उसके बाद जो तीसरा है देखिए, जो सी विकल्प है, अंजना, अंतर्कथा, ज, ज जल वाला ज है ना, औ के बाद अंक के बाद मतलब, तो ये क्या है, ये उसके बाद आएगा, फिर अजान, फिर अध्यक्ष। ठीक है, नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या बावन, ये कहते हैं कि अपभ्रंश के विषय में दिए गए कथन की, तो इसमें से देखना है हमने कि कौन सही है। इसमें ली ध्वनि का लोप हो गया, तो ये बात क्या है, सत्य है। तो विकल्प नंबर ए इसका क्या है, सही होगा, पहली बात तो ये है। फिर आखिरी जो है देखिए डी वाला विकल्प, इसमें व्यंजन ध्वनियों के के लिए स्वरागम होने लगा, कि व्यंजन ध्वनियों के लिए भी इसमें क्या हो, हो, हो गया था, स्वर आगमन होने लगा था। तो ये अपभ्रंश के बारे में दिए गए कथन क्या हैं, सत्य हैं। देखिए अपभ्रंश जो भी आपका पाली प्राकृत या जो भी हमारी प्राचीन भारतीय भाषाएं हैं उनको लेकर भी हमने एक पूरा का पूरे लेक्चर तैयार किया हुआ है, तो आप उसको भी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। जो हमारा यूनिट वन है उसमें हमने इसको अच्छे से discuss किया हुआ है। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर ए और डी। नेक्स्ट देखिए, सिद्धों द्वारा प्रणीत दोहाकोश और चर्यागीत की विषय वस्तु क्या है। तो सिद्ध साहित्य के ऊपर भी हमारा पूरा का पूरा एक लेक्चर तैयार हमने किया हुआ है, वहाँ पर इस प्रश्न को आप अच्छे तरीके से देख सकते हैं। यहाँ पर इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर ए और बी, इसका क्या होगा, सही होगा, है ना। जैसे दोहों में मतों का खंडन मंडन किया गया है और साथ ही साथ चर्यापदों में अनुभूति और रहस्य भावना की प्रधानता है, तो ए इसका क्या है, सही है, और कोड ए ही है ना, ए बी। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या चौवन, रीतिकाल के आखिरी दौर में लिखी गई बहुत सी कविताओं में क्या है। भारत में पांव पसारते अंग्रेजों को लेकर चिंता, तो ये बात सत्य है। क्यों? क्योंकि जो रीतिकाल पहले का था या प्रारंभिक जो दौर था उसका, उसमें तो राजाओं की आश्रयदाताओं की स्तुति एक तरीके से है ना, सिर्फ अपने लिए ही, राजाओं को खुश करने के लिए ही साहित्यिक रचनाएं रची गई थी। और बाद के जो जैसे जैसे रीतिकाल का खत्म खात्मा होता गया है ना, तो वैसे वैसे ही अंग्रेज़ों के प्रति क्या थी, उनके उनको लेकर चिंता एक तरीके से व्यक्त की जा रही थी कि वो भारत में क्या अपने पांव पसार रहे हैं। आप देखेंगे तभी तो जो भारतेंदु युग था उसमें बहुत सारी रचनाएं किस तरीके की रची गई थी जो राष्ट्रीयता की भावना से ओतप्रोत थी। ठीक है, तो ए वाला विकल्प इसमें क्या होगा, सही होगा। ठीक है, और साथ ही साथ ए के साथ देखिए दूसरा विकल्प कौन सा है कि इतिहास सम्मत प्रामाणिक वर्णन भी इसमें मिलता है। तो ए और बी जो विकल्प नंबर सी है देखिए वो कोड इसका क्या है, सही है, है ना। चौवन का क्या होगा, विकल्प नंबर सी होगा। घोर श्रृंगारिकता ये प्रारंभ में थी और मध्य में थी, बीच में नहीं होगी, अंत में नहीं होगी। ठीक है, वर्ण जाति भेद का विरोध भी नहीं आएगा। तो विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, भारतेंदु युगीन कविता की विशेषताएं क्या हैं। तो देखिए चाहे भारतेंदु युग हो, चाहे द्विवेदी युग हो, या फिर छायावाद हो, प्रगतिवाद हो या प्रयोगवाद हो, इनकी विशेषताओं के बारे में परीक्षा से पहले जरूर पढ़ के जाना चाहिए, क्योंकि अक्सर भारतेंदु युगीन या द्विवेदी युगीन कविताओं की जो विशेषताएं हैं या प्रवृत्तियां हैं उनको पूछा ही जा, जाता है। तो यहाँ पर देखिए भारतेंदु युगीन पूछी गई हैं, तो इनमें से कौन कौन सी हैं देखिए, एक तो आपका जो आधुनिकता है, विकल्प नंबर बी, सी और डी। तो जहाँ पर ये है देखिए डी विकल्प होगा, इसका कोड डी दिया गया है, तो ये क्या है, ये सही होगा। आधुनिकता है, राष्ट्रीयता है और सामाजिक चेतना हमें भारतेंदु युगीन कविताओं में देखने को मिलती है, जबकि मध्यकालीन कालीनता बोध की प्रमुखता इसमें कम है। ठीक है, तो डी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, साहित्य की गद्य विधाओं के संदर्भ में सही कथन है। तो गद्य विधाओं से संबंधित प्रश्न है देखिए, तूफानों के बीच बंगाल के अकाल में संबंधित रिपोर्ताज है। ठीक है, तो तूफानी के जो बीच है देखिए किसका है, रांगेय राघव का है, और इसमें क्या है, बंगाल के अकाल से संबंधित रिपोर्ताज है ये। तो ये बात क्या है, सही है। और साथ ही साथ निराला की साहित्य साधना के जीवनी पर जीवनी भाग पर ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया, तो ये वाला विकल्प क्या है, गलत है। कितनी नावों में कितनी बार अज्ञेय का यात्रा वृत्तांत है, तो ये वाला कथन भी क्या है, गलत है। कितनी नावों में कितनी बार अज्ञेय का यात्रा वृत्तांत ना होकर क्या है, यह है इनका काव्य संग्रह है। अपनी खबर पांडे बेचन शर्मा उग्र की आत्मकथा है, तो ये वाला विकल्प क्या है, सही है। तो ए और डी क्या है इसमें सही होंगे, कोड नंबर डी देखिए, ठीक है ना, वो क्या है, सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या सत्तावन है देखिए, निम्न में से सही कथन कौन सा है। तो इसमें देखिए क्या है आपका, नंद दुलारे वाजपेयी छायावादी कविता के प्रमुख आलोचक हैं, तो ये बात सत्य है। और साथ ही साथ सी विकल्प है देखिए, नेमीचंद्र जैन हिंदी नाटक के समर्थ आलोचक हैं, तो ए और सी इसका क्या होगा, सही विकल्प होगा। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में सही कथन देखने हैं, तो इस तरीके के प्रश्न देखिए बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं, नेट में भी इस तरीके के ही प्रश्न को पूछा जाता है, तो ठीक वैसा ही पैटर्न रखने की कोशिश यहाँ पर की गई है। तो 58 है देखिए, ये कहते हैं कि निम्नलिखित में से सही कथन कौन से हैं, तो विकल्प नंबर डी है देखिए, बी और सी। बी में ये कहते हैं कि किसी पद में पुरुष वर्णता का होना श्रुति कटुत्व दोष है, ठीक है।
पद में दोषों का वर्णन किया गया है। देखिए इस प्रश्न में के बारे में पूछा गया है। नेक्स्ट है देखिए जो आपका सी विकल्प है वो भी सही है। किसी पद का व्याकरण के नियम विरुद्ध होना कौन सा दोष कहलाता है? ये कहलाता है आपका च्युत संस्कृति दोष। क्लियर है? तो विकल्प नंबर डी, ई, बी और सी जो हैं कोड में कोड में वो क्या है? सही होंगे। प्रश्न संख्या 59 देखिए। हीन भय जलमीन अधीन कहा कछु मोह अकुलानी समाने नीर से ही कौन लाए कलंक निराश हवय कायर जागत प्राणे। तो ये वाली जो पंक्तियाँ देखिए, सबसे पहली बात तो ये किसकी हैं, ये कई बार परीक्षा में पूछा जाता है इस तरीके से भी कि किसकी हैं ये। तो नीचे लिखा भी है ना देखिए अंतिम पंक्ति में कि या मन की जू दशा घनानंद जाने की जीवनी जान ही जाने। तो मतलब कि ये घनानंद की ही पंक्तियाँ हैं। एक तरीके से एक तरीके से हमें ये चीज़ यहाँ से पता चल पड़ी है। और अब ये देखना है कि ये कह कह रहा है कि इस छंद का भावार्थ क्या है। देखिए तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ए और बी। प्रेमिका की विरह व्यथा को उसकी उसका प्रेमी ही समझ सकता है और प्रेमी हृदयहीन और जड़ है। ठीक है, तो ये ए और बी क्या होगा, सही विकल्प होगा, मतलब कोड नंबर ए। नेक्स्ट देखिए, नीर भरी दुख की बदली गीत का भाव क्या है? तो ये किसकी है, महादेवी वर्मा की। ठीक है, तो स्त्री इंद्रधनुषी सपनों में खोई रहती है, या फिर स्त्री अपने आंसुओं से सृजन करती है, या स्त्री में नश्वरता बोध अधिक होता है, या फिर स्त्री को उसके हृदय का श्रेय नहीं मिल रहा है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर सी। ठीक है, बी और डी जो कोड में दिया गया है देखिए वो होगा अपने आंसुओं से सृजन करती है और साथ ही साथ उसके प्रदेय का श्रेय उसे नहीं मिलता रहा है। तो ये वाली पंक्तियाँ बहुत महत्वपूर्ण हैं, इनको भी आपने याद रखना है कि ये कहाँ पर हैं, ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाता है। नेक्स्ट देखिए, राग दरबारी के विषय में कहा जा सकता है कि, तो देखिए राग दरबारी जो उपन्यास है ये भी हमने उपन्यास सीरीज के अंतर्गत अच्छे से इसको विस्तार से किया है, कौन कौन से इसके पात्र हैं और केंद्रीय विषय इसका क्या है, है ना, कौन सी कथा इसके बीच में चलती है, ये हमने सारा डिस्कस किया हुआ है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जो उत्तर होगा देखिए ए, बी और डी क्या है, सही है, विकल्प नंबर ए। ठीक है, ये है नेहरू युग के अंत के मोहभंग वाले वातावरण की रचना है इसमें, और साथ ही साथ शिवपालगंज के चरित्रों की शाब्दिक फोटोग्राफी है, और साथ ही साथ इसके संवाद क्या है, जाति जीवंत एवं नाट्यधर्मी है। ठीक है, तो 61 का देखिए क्या होगा, कोड ए। नेक्स्ट देखिए पिता कहानी के पिता की क्या क्या विशेषताएं हैं। तो देखिए पात्रों की विशेषताएं अक्सर पूछ ली जाती हैं, तो जो जो प्रमुख कहानियां हैं चाहे उपन्यास है उनके जो प्रमुख पात्र हैं उनकी विशेषताओं के बारे में थोड़ी सी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो पिता किसकी कहानी है ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। यहाँ पर इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा ए और डी क्या है, सही हैं। ठीक है, पिता किसी आधुनिक सुविधा को स्वीकार नहीं करते और साथ ही साथ देखिए अतीत के प्रति पिता की आसक्ति है। ठीक है, तो विकल्प नंबर सी, ए और डी जो कूट हैं वो क्या हैं, सही होंगे। नेक्स्ट देखिए आधे अधूरे के संदर्भ में दिए गए कथन कि यह स्त्री पुरुष, पुरुष के बीच लगाव और तनाव का दस्तावेज है, अपर्याप्त रंग निर्देशों वाली नाट्यकृति है, इसमें सावित्री के व्यक्तित्व की सार्थक समीक्षा जुनेजा करता है, या फिर इसमें पारिवारिक तनाव के पीछे सावित्री की बहुमुखी और अनंत अपेक्षाएं हैं। तो देखिए इनमें से कोई नहीं ही इसका उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है निबंध अथवा भाषण में क्या चीज़ है। देखिए विदेशी लोगों की प्रगति का कारण लूट खसोट को माना गया है, या फिर आपका अंग्रेज़ों की सांस्कृतिक हीनता को उजागर किया गया है, परंपरा के प्रति विवेकपूर्ण रवैया अपनाने का आग्रह है, समय प्रबंधन के महत्व को समझा गया है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर सी होगा, इसमें सी और डी, परंपरा के प्रति विवेकपूर्ण रवैया अपनाने का आग्रह है और स्वयं प्रबंधन के महत्व को समझाया गया है। नेक्स्ट है देखिए सिक्सटी फिफ्थ प्रश्न, दलित विमर्श की विशेषता नहीं है कि वह। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा ए और डी, गैर दलित लेखकों की रचनाओं का दलित पुनर्पाठ करता है, या फिर वामपंथ की वर्ग की अवधारणा पर प्रश्न चिन्ह लगाता है। तो दलित विमर्श की विशेषता नहीं है पूछा गया है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए निम्नलिखित विकल्पों में से किसके शब्दकोशानुसार आकार आदि क्रम से हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर बी, संकल्पना, सत्रागार, समंजस और समाधान। ठीक है, नेक्स्ट देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार सूफी काव्य ग्रंथों का सही ऐतिहासिक क्रम क्या है। तो देखिए अगर आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार होगा तो उन्होंने मधुमालती को पहले रखा है, पद्मावत को बाद में। लेकिन अगर यूं ही हमें पूछ दिया जाए कि सूफी काव्य ग्रंथों का सही क्रम क्या है तो सबसे पहले आपका मृगावती, फिर पद्मावत, फिर मधुमालती, फिर चित्र चित्रावली। लेकिन यहाँ पर शुक्ल के अनुसार पूछा है तो इसलिए इसका जो सही उत्तर होना चाहिए वो होना चाहिए आपका विकल्प नंबर ए। ठीक है, तो पहले मृगावती आएगा, फिर मधुमालती, उसके बाद आपका क्या आएगा, पद्मावत आएगा, फिर चित्रावली। हालांकि है कैसे इनके, देखिए मृगावती 1501 और आपका मधुमालती 1545, जबकि पद्मावत 1540 था, लेकिन शुक्ल ने इसको बाद में रखा है। ठीक है, चित्रावली उसके बाद की रचना है। नेक्स्ट देखिए प्रकाशन वर्ष के अनुसार उपन्यासों का सही क्रम क्या है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर बी, मुझे चांद चाहिए। ये कब लिखा था, 1943 में, जबकि जो कठ गुलाब है देखिए ये उन्नीस सौ, उन्नीस सौ बयालीस में, और उसके बाद जो कठ गुलाब है देखिए ये उन्नीस सौ छियानवे में, और कलिकथा वाया बाईपास ये उन्नीस सौ अंठानवे में, जबकि आवा जो लिखा है ये 2000 में लिखा गया है, 2000 में। ठीक है, तो विकल्प नंबर बी क्या होगा था, इसका सही उत्तर होना था। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए निम्नलिखित नाटकों का प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से सही क्रम क्या है। अगर हम बात करें सिंदूर की होली की तो ये लिखा गया है 1934 में, अंधा युग 1955, आगरा बाजार उन्नीस सौ ये आपका है उन्नीस सौ चौवन में। हालांकि इसमें जो विकल्प दिए गए हैं देखिए सारे के सारे गलत हैं, और बकरी उन्नीस सौ में लिखा गया है। क्लियर है? तो इस प्रश्न को फिलहाल हम इस तरीके से ही याद रखेंगे कि इनका रचनाक्रम कब कब है, हालांकि क्रमवार इसमें नहीं दिए गए हैं। नेक्स्ट देखिए, रस निष्पत्ति संबंधी मतों का सही ऐतिहासिक क्रम क्या है? तो अनुमितिवाद, भुक्तिवाद, उत्पत्तिवाद या फिर अभिव्यक्तिवाद। तो इसमें देखिए सबसे पहले कौन आता है आपका? उत्पत्तिवाद, ठीक है, जो किसका था? भट्ट लोल्लट का था। दूसरे नंबर पर आता है आपका फिर अनुमितिवाद, जो किसका है? शंकुक का है। तीसरे नंबर पर आएगा फिर भुक्तिवाद, जो भट्टनायक का है, और लास्ट में आता है अभिव्यक्तिवाद अभिनव गुप्त का, ठीक है। तो सत्तर का क्या होगा? सी होगा। नेक्स्ट है देखिए, मार्क्सवाद के निम्नलिखित महत्वपूर्ण विचारकों का सही ऐतिहासिक क्रम क्या है? तो सबसे पहले थे एंगेल्स, जो कार्ल मार्क्स के दोस्त थे, फिर उसके बाद लेनिन, फिर माओ से तुंग, ठीक है, आखिर में। तो विकल्प नंबर ए इसका क्या होना था? सही होना था। ये देखिए यहाँ पर मार्क्सवाद से पूछा गया है, कई बार जो आपके मनोविश्लेषणवादी हैं उनको पूछा जाता है, कई बार बिंबवादी हैं उनको पूछा जाता है, तो उनके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी रखना जरूरी है। नेक्स्ट देखिए, कामायनी में सर्गों का सही क्रम। तो कामायनी के सर्गों को मैंने कई बार बताया है कि इनको याद करने की ट्रिक है, तो आप प्ले लिस्ट में जाकर जहाँ पर हमने इसको पढ़ा हुआ है वहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारी प्रश्नोत्तरी की सीरीज़ है उसमें भी हमने इसको discuss किया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, इसका जो सही उत्तर होगा 72 का, चिंता, आशा, श्रद्धा और काम, ठीक है, विकल्प नंबर सी। सेवेंटी थर्ड है देखिए, निम्नलिखित में से किस विकल्प में पद्मावत के खंडों का सही क्रम है? तो यह है बी। देखिए सबसे पहले आपका मानसरोदक खंड आएगा, फिर नक्शिक खंड, फिर सिंहलदीप और उसके बाद नागमती वियोग खंड, ठीक है। नेक्स्ट देखिए सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन, प्रकाशन वर्ष के अनुसार कहानियों का सही क्रम क्या है? तो इसमें विकल्प नंबर बी देखिए, एक टोकरी भर मिट्टी 1901 में, दुलाई वाली 1907, कानों में कंगना 1913 और उसने कहा था 1915। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए जो प्रश्न संख्या 75 है, तो इसमें जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर बी इसका भी सही उत्तर होगा, क्या भूलूं क्या याद करूं 1969, एक कहानी यह भी, तो ये कब है? 2007 में, और मुर्दहिया 2010, आप उदय 2015, ठीक है। तो विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। छिहत्तरवां प्रश्न है देखिए, कविता क्या है? निबंध के आधार पर काव्य प्रवृत्तियों और उनसे संबंधित कवियों को सुमेलित कीजिए। मतलब जो कविता क्या निबंध है उसकी आधार पर जो काव्य प्रवृत्तियां हैं वो हमने क्या देखनी है, सुमेलित करनी है कि किसकी हैं ये। अलंकारों की भद्दी भर्ती, तो ये तो सीधी सी बात है कि किसके लिए कहा गया था, ये केशव के लिए, ठीक है। ए के साथ देखिए जहां पर चार होगा, ठीक है, ए के साथ चार कहाँ पर है देखिए विकल्प नंबर बी और डी में भी है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा सस्पेंस है, आगे के जो और हैं कथन वो हमें देखने पड़ेंगे कि किसके बारे में कहेंगे। बी है देखिए लक्षणा द्वारा स्पष्ट आकार प्रकार का विधान, तो बी के साथ जहाँ पर तीन है देखिए, तीसरा क्या है? किश तुलसीदास। तो ये किसके लिए कहा गया है? तुलसीदास के लिए कहा गया है। तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि बी और डी में ही अभी भी सस्पेंस है। तीसरा देखिए, बिना किसी वैचित्र या लोकोत्तर चमत्कार के भाव व्यंजना, तो ये दिखती है मंडन में। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर बी, ठीक है। और आखिरी है देखिए रूपक के व्यंग्य के साथ भाव सबलता का गुम्फन, तो ये है मतिराम में, ठीक है। तो विकल्प number B will be the right answer, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अंधेरे में कविता के संदर्भ में सही उपमेय और उपमान को सुमेलित कीजिए। तो देखिए अंधेरे में कविता बहुत महत्वपूर्ण कविता है मुक्तिबोध जी की, उसके बारे में भी प्रश्न पूछा जाता है। तो यहाँ पर देखिए कौन सा प्रश्न पूछा गया है कि उसमें सही उपमेय और उपमान को सुमेलित करना है। तो प्रिय रूप देखिए किसका है, उपमेय उपमान इसके, तो देखिए कौन सा है इसमें, प्रिय किसके लिए बोला गया है, ये है आपका देखिए विकल्प नंबर तीन जो संभावित स्नेह है, और भविष्य का नाश, तो इसके साथ होगा आपका द्वितीय आकृति। जबकि दिल, दिल जो है देखिए सी, ये किसके साथ होगा, ये होगा आपका डिबरी के साथ। और भयंकर बरगद जो है देखिए ये है जो आपका विकल्प नंबर दो में दिया है अंधकार स्तूप। तो विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को उनकी रचनाओं से सुमेलित कीजिए। लेगा कृष्ण ही गरुड़ आलोपी, कठिन पिछो जही किमी गोपी। तो ए के साथ देखिए जहां पर आपका विकल्प नंबर दो होगा, तो ये किसकी हैं, जायसी की हैं। और प्रेम रहित यह जोग कौन काज गायो, तो बी के साथ देखिए जहां पर आपका सूरदास होगा, ठीक है। तो बी की जो पंक्तियां हैं किसकी हैं, सूरदास जी की हैं। विकल्प नंबर सी देखिए इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। तो बाकी चीज़ें आपने इसकी मैच कर लेनी है, किसने कौन सी चीज़ कही हुई है। नेक्स्ट देखिए रामचंद्र शुक्ल के वक्तव्यों को संबंधित कवियों के साथ सुमेलित कीजिए। ये प्रेमोन्मत्त कवि थे और अपनी तरंग के अनुसार रचना करते थे। तो रामचंद्र शुक्ल के कथनों के ऊपर हमने पूरे के पूरे दो तीन लेक्चर तैयार किए हुए हैं, वे भी आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के नाम से हमने एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है, ठीक है। तो ये प्रेमोन्मत्त कवि किसको कहते थे, ये इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा आपका विकल्प नंबर सी, इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा, ठीक है। जहां पर ये किसको कह रहे हैं, आलम को कह रहे हैं। और ये साक्षात रसमूर्ति और ब्रजभाषा काव्य के प्रधान स्तंभों में है। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो होगा आपका घनानंद। प्रेम की पीर की व्यंजना भी इन्होंने बड़े मर्मस्पर्शनी युक्ति से की है। तो ये वाली पंक्तियां कही हैं इन्होंने द्विजदेव के लिए। ये ऊहा के बल पर कारीगरी के मजमून बांधने के प्रयासी कवि न थे, तो ये बात कही है इन्होंने पद्माकर के लिए, ठीक है। तो विकल्प नंबर सी क्या होगा, इसका सही उत्तर होगा। अस्सी है देखिए निम्नलिखित संवादों और पात्रों को सुमेलित कीजिए। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर ए, क्योंकि कोई भूमि नहीं जिसके अंतर में कोमलता ना हो, ये किसका है, ये मल्लिका का है। योग्यता एक चौथाई व्यक्तित्व का निर्माण करती है। तो ये वाली पंक्ति देखिए किसकी हैं, ये हैं आपका जो निक्षेप हैं उसकी। नेक्स्ट देखिए, राजनीति में कुछ भी असंभव नहीं है, तो ये कौन कहते हैं? देखिए ये कहते हैं मातुल। जबकि सम्मान प्राप्त होने पर सम्मान के प्रति प्रकट की गई उदासीनता व्यक्ति के महत्व को बढ़ा देती है, ये कहती हैं अंबिका। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, मजदूरी और प्रेम निबंध में दिए गए रूपक के आधार पर सुमेलित कीजिए। तो मजदूरी और प्रेम निबंध में दिए गए रूपक, तो जो हवन सामग्री है देखिए, इसके साथ कौन सा विकल्प आपका सही होगा? ये होगा आपका विकल्प नंबर पांचवा जो है देखिए शरीर। हवन सामग्री किसको बोला है? शरीर को। उसके बाद जो हवन शाला है देखिए, इसमें आपका आएगा खेत। ठीक है, पाँच एक, तो विकल्प नंबर सी इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित शब्दों को उनकी व्याकरण कोटियों के साथ सुमेलित कीजिए। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर डी। बाकी आपने इसको मैच कर लेना है कि जो भी आपका जैसे सर्वनाम, सकर्मक क्रिया, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, सर्वनाम और विशेषण और क्रिया से ये प्रश्न पूछा गया है, तो व्याकरण के अंतर्गत हम इन चीज़ों को discuss करेंगे। ठीक है, तो व्याकरण भी आपने थोड़ा बहुत देख लेना है परीक्षा से पहले। देखिए 82 का डी जो सही विकल्प होगा, इस क्या है आपका, यह आपका सार्वनामिक विशेषण, और जबकि टहलना क्या है, यह अकर्मक क्रिया है, आप क्या है इसमें निजवाचक सर्वनाम है, और कोई क्या होता है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम होता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित काव्यकृतियों को संबोधित संबंधित युगों से सुमेलित कीजिए। इतिवृत्तात्मकता, तो ये किसका है, द्विवेदी युग का है, मतलब ए के साथ जहाँ पर दो होगा। ठीक है, विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए व्यक्तिकता, तो ये है आपका जो छायावाद है वहाँ पर, जबकि निसंगता आपका है अकविता में, जबकि अनुभूति के प्रामाणिकता ये कहाँ पर मिलती है आपकी, ये मिलती है नई कविता में। ठीक है, तो ए इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। 84 है देखिए, काव्य पंक्तियों को काव्य दोष के साथ सुमेलित कीजिए। कब आएगा मिलन प्रात उमड़ेगी सुख हिलोल, तो ये किसकी है देखिए, इसमें क्या है, जो आपका विकल्प नंबर डी है देखिए, तो विकल्प नंबर डी में जो पाँच है, ठीक है ना, वहाँ से आप इसको मिलान कर सकते हैं, और बी के साथ तीन आएगा, सी के साथ दो आएगा, और जो आपका डी है उसके साथ आपका चार आएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित लेखकों को उनकी पुस्तकों के साथ सुमेलित कीजिए। लियोटार्ड, तो इन्होंने जो पुस्तक लिखी है देखिए वो है आपका विकल्प नंबर तीसरा, ठीक है, द पोस्ट मॉडर्न कंडीशन और रिपोर्ट ऑफ नॉलेज। ठीक है, तो इसका जो देखिए सही उत्तर क्या होना चाहिए, जहां पर ए के साथ क्या हो, तीन हो, तो विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। और जैक देरिदा, ठीक है, ऑफ ग्रामेटोलॉजी इन्होंने लिखी है तीन चार, और फ्रेडरिक जेमन, तो ये है पांचवी जो इनकी पुस्तक है पोस्ट मॉडर्निज्म और the cultural logic of late capitalism. ठीक है, और जो आपका डेविड हार्वे थे उन्होंने लिखी the condition of post modernity. Clear है। नेक्स्ट देखिए 86 काव्य संग्रहों को उनकी कवियों के साथ सुमेलित हमने करना है। इसी दुनिया में, तो ये वाले किसके है देखिए, यह है विकल्प नंबर तीन के साथ वीरेन डंगवाल लिखते हैं इसी दुनिया में। एक दिन बोलेंगे पेड़, तो ये किसकी है? देखिए ये है राजेश जोशी की, आत्मजयी कुंवर नारायण की है, और अपनी केवल धार ये अरुण कमल का है। ठीक है, पाँच। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए विकल्प नंबर सी, तीन एक दो पाँच। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित साहित्यकारों को उनके वैचारिक रुझान के साथ सुमेलित कीजिए। नाथुराम शर्मा शंकर, तो ये थे नवजागरण से, जबकि भवानी प्रसाद मिश्र ये थे गांधीवादी। इस भवानी प्रसाद मिश्र के बारे में हमने पहले भी बात कर ली थी। शमशेर बहादुर सिंह ये क्या हैं? ये हैं आपके जो मार्क्सवादी। ठीक है, विजयदेव नारायण शाही, तो ये हैं लोहियावाद से संबंधित। क्लियर है? तो विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। गोदान में आए वर्गों और उनके प्रतिनिधि पात्रों को सुमेलित कीजिए। तो देखिए जो गोदान के पात्र हैं उनके बारे में बात की गई है कि किस वर्ग से वो संबंध रखते हैं। किसानी छोड़कर मजदूरी की ओर उन्मुख वर्ग का प्रतिनिधित्व, तो ये कौन करता है? देखिए ये है आपके गोबर। उसके बाद आता है पूंजीपति वर्ग का जो प्रतिनिधित्व कौन करता है उसमें ये है आपका खन्ना साहब। भूस्वामी वर्ग का प्रतिनिधि कौन है? भूस्वामी वर्ग का जो प्रतिनिधि है वो है राय साहब, जबकि बौद्धिक वर्ग का जो प्रतिनिधि है देखिए वो है मिस्टर मेहता। तो विकल्प नंबर बी इसका क्या होना चाहिए था? सही उत्तर होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित विषयों को उनसे संबंधित कहानियों से सुमेलित कीजिए। जो कहानियों के विषयों के बारे में यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है, देखिए कहानी या उपन्यास या नाटक किस विषय को लेकर लिखे जाते हैं, इससे प्रश्न पूछना बनता है और पूछे जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए देशभक्ति की भावना, तो ये है दुनिया का सबसे अनमोल रतन, और इसी के चलते इसको क्या कर दिया गया था अंग्रेज सरकार द्वारा जब्त किया गया था जा था, है ना। ये मुंशी प्रेमचंद की प्रसिद्ध कहानी है। ठीक है, तो ए के साथ देखिए जहां पर पाँच होगा तो विकल्प नंबर ए ही इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। जबकि प्रेम और प्रतिशोध का द्वंद्व हमें कहाँ पर देखने को मिलता है? ये मिलता है आकाशदीप में, एक रास्ता और ऊब, तो ये कहाँ पर है देखिए गैंग्रीन में। सांप्रदायिकता, तो ये है आपका विकल्प नंबर अमृतसर आ गया है एक में। ठीक है, तो ए इसका क्या है, सही उत्तर होगा। नाइन्टी देखिए, उच्चारण प्रयत्नों के साथ सुमेलित कीजिए। तो जो आपका ढ है देखिए, ठीक है, उत्क्षिप्त व्यंजन है ये, एक आएगा इसके साथ। ठीक है, तो विकल्प नंबर ए सही होगा, ए में एक है, और बी के साथ जो तीसरा है देखिए र क्या है, प्रकंपित है, है ना, जहाँ पर जीवों में कंपन होती है, और ल क्या है, लुंठित है, है ना, या फिर इसको पाशर्विक भी आप कह सकते हैं। छ जो है देखिए वो आपका क्या है, यह आपका स्पर्श संघर्षी। ठीक है, तो 90 का देखिए क्या होगा, ए होगा। तो उच्चारण स्थानों के ऊपर भी पूरा का पूरा लेक्चर तैयार किया है, व्याकरण में आप प्लेलिस्ट में जाकर उसको चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए प्रश्न संख्या इक्यानवे से सौ तक के जो दो कथन हैं, स्थापना और तर्क वाले हैं, और स्थापना और तर्क के ऊपर भी हमने दो तीन लेक्चर तैयार किए हैं दोस्तों, वहाँ पर भी आप उसको चेक कर सकते हैं।
यहाँ पर हम देख लेते हैं कि चमत्कार का प्रयोग भावुक कवि भी करते हैं, तो ये बात क्या है, सही है। और तर्क हम देख लेते हैं क्या लिखते हैं इसमें, कभी-कभी चमत्कार भी किसी भाव की अनुभूति को तीव्र करता है, तो ये वाला कथन भी क्या है, सही है। तो दोनों चीज़ें इसमें क्या है, सही हैं। ठीक है, देखिए इनको याद करने की या इनको समझने की ट्रिक ये है कि जो जिस चीज़ के बारे में पहले बताया गया है वो चीज़ अच्छे से आगे व्याख्यायित हो रही है या नहीं हो रही है, यहाँ से आपका प्रश्न जो है निकल जाता है। नेक्स्ट देखिए, काव्य दोष केवल मुख्यार्थ के बाधक हैं, रस के नहीं। रस को अखंड स्वयं प्रकाशित आनंद चिन्मय माना गया है। इसमें देखिए आपकी जो स्थापना है वो गलत है, लेकिन तर्क क्या है वो सही है। तो स्थापना देखिए, जो काव्य दोष केवल मुख्यार्थ के बाधक हैं, रस के नहीं, तो ये क्या है, ये गलत है, क्योंकि काव्य दोष मुख्यार्थ के बाधक हैं, रस के भी वो बाधक ही होंगे। ठीक है, तो इसलिए ये वाला कथन क्या है, गलत है, जबकि तर्क इसका क्या है कि रस को अखंड स्वयं प्रकाशित आनंद चिन्मय माना गया है, ये सत्यबात है। ठीक है, तो विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही होगा। स्थापना है देखिए, शंकराचार्य के समान रामानुजाचार्य भी अद्वैत दर्शन के प्रणेता थे, है ना। दूसरा है देखिए, रामानुजाचार्य का कहना था कि ईश्वर सर्वशक्तिमान है और उसने स्वयं अपने अंदर से वह संसार की सृष्टि की है। देखिए स्थापना और तर्क दोनों सही हैं, लेकिन तर्क स्थापना के लिए संगत नहीं है। तो जो तर्क दिया गया है वो स्थापना के अंतर्गत नहीं है, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर ये स्थापना के अंतर्गत नहीं है, बाकी ये ठीक है दोनों कथन। तो विकल्प नंबर बी क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए, परंपरा सामूहिक समृद्धि की अभिव्यक्ति है। ठीक है, तो ये वाला कथन क्या है, सही है। और नेक्स्ट देखिए तर्क, उसे धार्मिक गतिविधियों के साथ त्योहारों, मेलों, खानपान, वस्त्राभूषण, रीति रिवाज इत्यादि में देखा जा सकता है। तो ये भी क्या है, संगत हैं और सही हैं। तो दोनों कथन क्या है, सही हैं इसमें। और विकल्प नंबर ए इसका क्या होना चाहिए था, सही उत्तर होना चाहिए। क्लियर है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं अगला प्रश्न क्या है, स्थापना शब्द की सिद्धि के लिए वस्तु काव्य का अनुशीलन परम आवश्यक है। ठीक है, और नेक्स्ट है तर्क। देखिए, कविता की शाब्दिक अभिव्यक्ति के पूर्व काव्य के उद्देश्य पर पूरी तरह विचार करना चाहिए, यह वस्तु का पर्याय है। तो देखिए स्थापना और तर्क दोनों सही हैं, यहाँ पर फिर से जो तर्क है वो स्थापना के लिए संगत नहीं है। ठीक है, तो विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट देखिए 96, दलित चिंतकों का मार्क्सवादी विचारधारा से मतभेद न होकर सहमति ही है। तो ये बात तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि दलित जो चिंतक हैं उनका मार्क्सवादी विचारधारा से मतभेद ही है, है ना, सहमति कम है। अगला है तर्क। देखिए मार्क्सवादी विचारक यह मानते हैं कि दलित समस्या मूलतः आर्थिक समस्या है और वे इस समस्या को श्रम विभाजन की दृष्टि से देखते हैं। तो ये बात सही है, क्योंकि जो मार्क्सवादी मानते हैं कि ये किसके आधार पर है, जो पैसों के आधार पर है, अर्थ के आधार पर ही है। ठीक है, तो विकल्प नंबर डी इसका क्या होगा, सही होगा। 97, किसी साहित्यिक रचना को पढ़ने से पहले अपने भीतर यह धारण कर लेना चाहिए कि हम किसी स्वतंत्र चेतना से मुलाकात करने जा रहे हैं।
ठीक है, तो ये बात क्या है, सही है। और दूसरा है देखिए, रचना में एक भिन्न मत होता है और रचनाकार पाठक के मन कभी समान भूमि पर स्थित नहीं हो सकते। ठीक है, तो ये वाला कथन भी अपने आप में क्या है, सही है, लेकिन स्थापना के लिए संगत नहीं है। तो विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। 98 है देखिए, प्रगतिवाद सुनिश्चित सिद्धांतों से निरपेक्ष विचारधारा है, गलत बात है, है ना, लेकिन वह व्यवस्था के प्रति असंतोष रखता है, उसमें परिवर्तन चाहता है, ये बात सत्य है। ठीक है, तो 98 का क्या होगा, विकल्प नंबर डी होगा। नेक्स्ट देखिए, छायावाद शब्द केवल संयोग से चल पड़ने के जोर से हिंदी में स्वीकार्य हो सका है, तो ये बात सही है। छायावादी आंदोलन ने हिंदी कविता के स्वरूप में जो परिवर्तन किए उनका संकेत इस नामकरण से नहीं मिलता है। तो विकल्प नंबर ए है देखिए, दोनों क्या हैं, ये सही हैं और स्थापना के लिए संगत भी है। आखिरी आज का जो प्रश्न है दोस्तों वो है देखिए, रामचरित मानस की भाषा अभिव्यक्ति और भाव प्रेषण क्षमता अपूर्व है, तो ये कथन क्या है, सही है। और तुलसीदास के स्वयं अनुसार स्वयं महादेव ने इस रचक इसे रचकर अपने मन में रखा था और सुअवसर पाकर पार्वती जी से कहा, तो ये भी क्या है, दोनों सही हैं कथन, लेकिन स्थापना के लिए जो तर्क है वो संगत नहीं है। ठीक है, तो विकल्प नंबर बी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। तो ये थे दोस्तों इक्यावन से लेकर के सौ तक के प्रश्न। अंत तक अपना धैर्य बनाए रखने के लिए और इस जिज्ञासा को बनाए रखने के लिए कि किस प्रश्न का कौन सा उत्तर है, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।